रूस यूक्रेन वॉर का आज सात्वा दिन है। यूक्रेन पर जारी ताबर तोड हमलों के बीच। रूस के राश्च्रपती लादमिर पूतिन ने सेना को अपनी प्रतिरोधी शक्तियों को स्पेशल एलर्ट पर रखने का आदेश दिया है। जिन में परमाडू हतियार भी शामिल है। ऐसे में अमेरिकी राश्च्रपती जो बाइडन ने लोगों को भरोसा दिलाते वे कहा है कि चिंता करने की कोई बात नहीं है क्योंकि पूटीन का ये बयान अनावश्यक और उक्साने वाला है। बता दे कि पेंचाकन के प्रेस सचीफ जॉन किर्भी ने जोनी अननस ने परमाडू हतियारों पर उनकी टिपड़ी के लिए पुतिन की खिचाई की। नोंने बताया कि ये एक दबाही होगी और ये रूसी संग का आतंख होगा। दुनिया परमाडू युद को किसी भी सूरत में बरदाश नहीं करेगी। सीनेट सवश्रस्ट्र सेवा समिती के रैंकिंग सदस्य सीनेटर जिम इन होफे ने पुतिन से परमाडू हमले और इस युद को खत्म करने की अपनी धंक्यों को वापस लेने के अपील की। बहुत सी लोगों ने पुतिन के बयान का ये अर्थ निकाला कि वो बस जनता को सं अंदेश भर देना चाते हैं। उनकी मनशा वास्तव में परमाडू हतियार इस्तमाल करने की नहीं है। क्योंकि पुतिन जानते हैं कि ऐसा हुआ तो पश्चमी देश जवाबी कारवाई करेंगे। इमा चौकी तक पहुचाने और उनके यात्रा के लिए भोजन और अन्यावश्यक आपूर्थी के विवस्था करने में मदद के लिए एक हल्प लाइन शुड़ की है। आपको मारा वीडियो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। बाकी देश और दुनिया से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों के ले सब्सक्राइब करिए हमारा चैनल टीवी नाइम भारतवर्श देश्टर। देश बनता है अपने नागरिकों से। ऐसे नागरिक जो अधिकार के साथ कर्तव्य पर भी ध्यान दे। जो सचाई का आदर करें लेकिन असत्य से लड़ना भी सीखें जो सिर्फ जानकार न बने बल्कि जागरुक भी रहें। इस काम में टीवी नाइन डिजिटल है आपका मददकार लगातार ताकि आप भीड का हिस्सा न बने बल्कि रह दिखाएं भीड को। देखते रहें टीवी नाइन डिजिटल।